Hello guys, welcome to Quant Study. I hope आप अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे JKSSB class fourth के रिक्रूटमेंट के लिए। और इसी सीरीज़ में आज हमने एक न्यू लेक्चर करेंगे जिसमें हम करेंगे प्रीवियस ईयर्स के कुछ क्वेश्चंस जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए हैं। मिक्स्ड क्वेश्चंस हैं, चार टॉपिक से, एवरेज, प्रोबेबिलिटी से भी होंगे, एजेस से भी होंगे और time एंड वर्क से भी। तो गाइस स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, A and B together have rupees one two one zero. If four by fifteen of A's amount is equal to two by five of B's amount, how much amount does B have? तो देखिए इसमें कभी भी आपको एक्स या वाई मत मानना इन क्वेश्चंस में, आप डायरेक्ट ए बी मान के भी कर सकते हो। तो देखिए उसने दिया क्या है, जो फोर बाई फाइव है ए का अमाउंट वो किसके इक्वल है, two by five of B's amount. तो यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं four by fifteen of A is equal to क्या दिया है, टू बाई फाइव ऑफ बी। ठीक है, ये चीज़ है। और ऑफ का मतलब हम क्या से एज्यूम, ऑफ को क्या लिखते हैं, मल्टीप्लाई। ठीक है, तो फोर बाई फाइव इंटू क्या हो जाएगा, four by fifteen into A is equal to two by five of B. ठीक है, तो यहाँ से हम ए और बी का रेशियो निकाल सकते हैं, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू टू ज़ा फोर। तो ए और बी का रेशियो क्या आया, ए बाई बी कितना आया, ये थ्री ऊपर जाएगा तो थ्री बाई टू। ठीक है, अब देखिए ए और बी को उसने टुगेदर माना हुआ वन टू वन ज़ीरो। अगर मैं ए को यहाँ पे ए और बी अगर थ्री बाई टू आ रहे हैं तो अगर मैं ए को थ्री एक्स मान लूँ, बी को टू एक्स मान लूँ, ठीक है, तो three x plus two x उसने किसके इक्वल दिया हुआ है, वन टू वन ज़ीरो के। तो इसका मतलब फाइव एक्स की वैल्यू कितनी आई, वन टू वन ज़ीरो। ठीक है, तो फाइव एक्स की वैल्यू कितनी आती है हमारी, वन टू वन ज़ीरो। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, टू, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फोर ज़ा टू फोर्टी टू। तो उसने पूछा है कि बी के पास कितना अमाउंट होगा, तो ए बाई बी की ratio three, three is to two, तो इसका डबल क्या होगा, ये फोर एट्टी फोर। ठीक है, क्योंकि थ्री एक्स और टू एक्स था तो एक्स की वैल्यू जब यहाँ पुट की तो two four two into two क्या होगा, एट फोर एट्टी फोर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। Two numbers are respectively twenty percent and fifty percent more than a third number. The ratio of two numbers is, कोई दो नंबर्स हैं उनमें से एक जो है वो ट्वेंटी परसेंट बड़ा है और जो दूसरा है वो फिफ्टी परसेंट बड़ा है थर्ड नंबर से, तो उनका आपस में रेशियो नहीं, उनका किसी थर्ड नंबर के रिस्पेक्ट में दिया हुआ है।
वैल्यूज़ दी हुई हैं, तो हमें बताना है उन दोनों नंबर्स का रेशियो क्या होगा। तो देखिए सपोज़ हमारे पास जो नंबर है वो वाला, उसको हम, आप यहाँ पे कोई भी वैल्यू एज्यूम कर सकते हो। सपोज़ हमने थर्ड नंबर को हंड्रेड एज्यूम कर लिया, ठीक है। अब उसने बोला है कि एक नंबर है वो उससे ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है, तो हंड्रेड से ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा कितना हुआ, हंड्रेड का ट्वेंटी परसेंट कितना हुआ ट्वेंटी, तो नंबर कितना हुआ वो वाला फर्स्ट नंबर वन ट्वेंटी, और दूसरा नंबर कितना ज़्यादा है हंड्रेड से फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट कितना हुआ हंड्रेड का फिफ्टी, तो दूसरा नंबर कितना ज़्यादा है फिफ्टी, तो वो कितना बना वन फिफ्टी, ठीक है। तो उन दोनों नंबर्स का रेशियो क्या होगा, तो इन दोनों को डिवाइड करेंगे, इसका रेशियो कितना आएगा फोर इज टू फाइव। देखिए मैंने हंड्रेड मान के क्यों किया, एक्स या वाई, आप एक्स मान के भी कर सकते थे। इसी हंड्रेड की प्लेस पे सपोज थर्ड नंबर को हमने माना एक्स, तो आप बोलोगे कि two numbers are respectively twenty percent more than a third number, तो इससे ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा हुआ, तो ये एक्स है, इससे ट्वेंटी परसेंट, इसका ट्वेंटी परसेंट कितना हुआ इंटू ट्वेंटी बाय, है ना, तो ये कितना बना जीरो पॉइंट टू एक्स, तो एक नंबर हमारा बनेगा वन पॉइंट टू एक्स, ठीक है, क्योंकि x plus zero point two x कितना बनना था वन पॉइंट टू एक्स। ऐसे ही जब मैं दूसरा नंबर निकालूंगा वो कितना बनेगा वन पॉइंट फाइव एक्स, तो इन दोनों को जब डिवाइड करूंगा तब भी आंसर क्या आएगा फोर इज टू फाइव, ठीक है। हंड्रेड कोई भी वैल्यू मान के कर सकते थे या फिर आप एक्स मान के भी कर सकते थे। The total age of A and B is twelve years more than total age of B and C. C is how many years younger than A. A और बी की जो टोटल एज है वो ट्वेल्व ईयर्स ज़्यादा है किससे, बी और सी से। ये क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है। अब उसने बोला है C is how many years younger than A. C और ए में रिलेशन निकालना है। देखिए जब मैंने इस इक्वेशन को लिखा, ये और ये तो कैंसिल हो जाएंगे, दोनों साइड है, तो इक्वेशन क्या बनी, A is equal to twelve plus C. तो सी कितना यंगर होगा ए से, कितना डिफरेंस आता है ट्वेल्व, तो क्या आंसर होगा इसका ट्वेल्व, ठीक है। क्योंकि जब मैं इसको इस साइड लिखूंगा तो ये क्या बनेगा A minus twelve is equal to C, तो हमारा क्या आंसर आएगा ट्वेल्व, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, the sum of present ages of father and son is sixty years, five years ago father age was four times the age of son, so now the son age will be. तो प्रेजेंट एज है फादर और सन की कितनी, सिक्सटी ईयर, ठीक है। ये फादर एज और सन की प्रेजेंट एज है सिक्सटी ईयर्स। पाँच साल पहले फाइव ईयर्स अगो फादर और सन की एज कितनी थी, कि क्या रेशियो था उनका, फोर इज टू वन। तो देखिए मैं ऐसे एज्यूम कर सकता हूँ फोर एक्स और फाइव एक्स, ठीक है। दोनों की एज क्या थी, फादर की फोर एक्स थी और सन की थी एक्स। अगर मुझे प्रेजेंट पे आना हो तो मतलब पाँच साल बाद आना पड़ेगा इससे, है ना। तो इनकी एज क्या होगी, फोर एक्स प्लस फाइव, और सन की क्या एज होगी, फाइव एक्स प्लस फाइव, ठीक है। क्योंकि ये पहले पाँच साल की एज थी, इसको मैंने प्रेजेंट में लाने के लिए फाइव ऐड करना पड़ा, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन है यहाँ पे मैं फोर एक्स प्लस फाइव और एक्स प्लस फाइव की वैल्यू रख दूंगा, तो क्या, क्या इक्वेशन बनेगी, एफ प्लस एक्स सिक्सटी था, तो यहाँ फादर की प्लेस पे आता four x plus five, son की प्लेस पे आता x plus five is equal to sixty. तो five x is equal to five और फाइव टेन, वहाँ जाएगा तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो मेरी जो इक्वेशन बनेगी फाइव एक्स किसको इक्वल आएगी फिफ्टी, तो एक्स की वैल्यू क्या बनी टेन। और उन्होंने बोला था now the son age will be, तो सन की प्रेजेंट एज कितनी थी, एक्स प्लस फाइव थी ना, जो एक्स एज मानी थी वो उसकी फाइव ईयर्स अगो थी, तो उसकी प्रेजेंट एज कितनी होगी टेन प्लस फाइव फिफ्टीन, तो आंसर क्या होगा फिफ्टीन। गाइस इसमें एक गलती हो सकती थी आपकी कि अगर आपने ऑप्शन आपका टेन आंसर आया एक्स की वैल्यू, तो आप डायरेक्ट भी टेन लगा सकते थे, बट टेन आंसर नहीं होगा, क्योंकि टेन क्या है थी उसकी पाँच साल पहले की एज थी, और उसने बोला है कि now the son's age will be, तो उसने उसकी प्रेजेंट एज पूछी है, तो आपको ध्यान से ये चीज़ देख करनी है एग्जाम में, जल्दी जल्दी में आंसर मत लगाना। Three numbers are in the ratio of three is to four is to five and their LCM is twenty four hundred, their HCF is. देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन दिया हो, नंबर्स का रेशियो हो दिया हो, तो एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि नंबर्स को हम जब three x four x five x मानेंगे तो ये जो एक्स होगा ना उनका हमेशा से क्या होगा, एच सी एफ होगा, ठीक है, क्योंकि ये जो एक्स होता है ये हाईएस्ट वैल्यू है जो इन रेशियो से डिवाइड हुई है। एक्स वो वैल्यू है जो हाईएस्ट इन रेशियो से डिवाइड हुई है, तो ये हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होता है हमारा, एच सी एफ होता है। अगर मैं इन तीनों नंबर का एच सी एफ निक-, एल सी एम निकालूंगा तो क्या आएगा, three into four into five into x is equal to twenty four hundred. कैसे आया, थ्री फोर फाइव में कुछ भी कॉमन नहीं है तो इनको डायरेक्ट लिख दिया, और तीनों में क्या कॉमन था, एक्स था तो एक्स लिख दिया, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आती है अब यहाँ से आप निकाल सकते हो इजीली। अगर मैं इसको सॉल्व करूँ थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, इसको डिवाइड करूँ तो एक्स की वैल्यू आती है फोर्टी। क्वेश्चन का क्या आंसर हुआ फोर्टी। इस एच सी एफ क्या हुआ इन नंबर्स का, जो नंबर थे forty. A can complete one fourth of work in ten days, B can complete forty percent of the work in fifteen days, C can complete one third of work in th-, thirteen days और डी ने उस काम को किया वन सिक्स को सेवन डेज में। Who will be able to complete the work faster? Work वही जल्दी करेगा जो कम दिन लेगा काम को कंप्लीट करने में, ठीक है। जो भी इनमें से सबसे कम डेज लेगा पूरे काम को कंप्लीट करने में वो सबसे ज़्यादा एफिशिएंट होगा या फिर वो काम जल-, जल्दी करेगा, ठीक है। ए ने one fourth of the work किया टेन डेज में, तो उसने एक पार्ट किया दस दिन में, ठीक है। तो टोटल काम उसको कितना था, चार यूनिट था, तो चार यूनिट कितने में करेगा, चालीस दिन में। तो ए के कितने डेज हुए, फोर्टी।
तो अब हम निकालेंगे बी का काम। तो बी ने फोर्टी परसेंट काम को किया है कितने दिन में, फिफ्टीन डेज में, और हंड्रेड परसेंट मुझे निकालना है। तो फोर्टी को हंड्रेड बनाने के लिए क्या करते हैं हम, टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। कैसे पता लगता है, देखिए फोर्टी को हमने बनाना है हंड्रेड, है ना, हंड्रेड परसेंट काम करवाना है। तो जब मैं इसको डिवाइड करता हूँ फोर्टी को यहाँ से, तो ये क्या बन जाएगा टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो अगर मैं इसको टू पॉइंट फाइव दोनों साइड से डिवाइड करूँगा तो fifteen into two point five कितना आता है मेरा, और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट काम कितना होगा बी का, fifteen into two point five आएगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो बी का काम कितने दिनों में हुआ, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, और ए का कितने दिन में हुआ था, फोर्टी डेज में। और इन दोनों को हम साइड में लिख लेंगे, ए का हुआ था फोर्टी तो बी का हुआ था कितना, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। अब C can complete a one third of work in thirteen days. C ने एक यूनिट को किया थर्टीन डेज में, करना कितना है उसको, तीन यूनिट, तो तीन को कितने में करेगा, थर्टी नाइन। तो सी का काम कितना हुआ, थर्टी नाइन डेज में। And D who can do one six of work in seven days. तो डी ने एक यूनिट तो किया सात दिन में, तो उसको टोटल कितना करना है, सिक्स यूनिट। तो सिक्स को कितने में करेगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ फोर्टी टू डेज में। तो डी ने किया फोर्टी टू डेज में। अब सबसे ज़्यादा एफिशिएंट वो होगा, सबसे ज़्यादा जल्दी काम को वो, वो करेगा जो कम दिनों में काम करेगा। तो वो कौन था, बी है वो इनमें से। तो इनमें से कौन जल्दी काम करेगा, बी, ठीक है। गाइस इस क्वेश्चन में एक और चीज़ का ध्यान देना कि जब भी मैं ए को कर रहा हूँ, वन यूनिट कर रहा हूँ टेन डेज, ठीक है, तो आप क्या करना है इसमें, जो यहाँ पे अपॉन में होता है ना वो उसका टोटल काम मान के चला करो कि अगर उसने वन फोर्थ किया है टेन डेज में तो उसको करना कितना है, चार यूनिट करना। उसने एक तो किया दस दिन में, तो चार यूनिट को कितने में करेगा, फोर इंटू टेन, ठीक है, इसको उसके साथ मल्टीप्लाई कर दो। ऐसे ही एक यूनिट उसने किया था तेरह, तीन यूनिट कितने में करेगा, थर्टी नाइन में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, the ratio of two numbers is five is to six if their H C F is nine and L C M is two seventy, find the two numbers. तो इस क्वेश्चन में ये जो एल सी एम की वैल्यू है ये हमारे किसी काम नहीं आएगी, क्योंकि उसने क्वेश्चन ऐसे ही घुमाने के लिए दिया हुआ था। बट आपको पता है जब रेशियो जब भी नंबर्स की दी होगी फाइव और कुछ भी रेशियो दी होगी तो हम उनको मान लेते हैं एक्स, फाइव एक्स और सिक्स एक्स। और ये जो एक्स होता है ये मैंने पहले भी बताया, एक्स क्या होता है, एच सी एफ की वैल्यू। तो एच सी एफ की वैल्यू तो उसने हमें दे दी हुआ और इससे हम डायरेक्ट नंबर निकाल लेंगे। तो नंबर क्या आएगा, फाइव इंटू नाइन और सिक्स इंटू नाइन, तो नंबर क्या आएगा फोर्टी फाइव और फिफ्टी फोर। तो इसका बी आंसर हुआ। तो ये जो एल सी एम की वैल्यू थी वो उसने ऐसे ही दी थी क्वेश्चन को लेंदी करने के लिए, बट इसका कोई यूज़ नहीं था इसमें। The largest number which is divided by 77, 147 and 252 to leave same remainder in each case. तो कौन सा लार्जेस्ट नंबर है जिसको जब डिवाइड करेंगे 77, 147 और 252 से तो वो रिमाइंडर छोड़ेगा, सेम रिमाइंडर छोड़ेगा तीनों में। तो इन क्वेश्चंस को देखिए क्या करते हैं, ये मैंने L C H C F और एल सी एम के लेक्चर में बताया था। तो इसमें क्या करते हैं, नंबर्स जो होते हैं इन नंबर्स को आपस में सब्ट्रैक्ट कर देते हैं जब भी हमारा सेम रिमाइंडर आएगा। तो जब मैं इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करूँगा सेवेंटी, इसको इसको इसमें से करूँगा, देखिए ट्वेल्व में से सेवन किया फाइव और वन सेवेंटी सेवन, और इसको और इसमें से करूँगा तो क्या आएगा वन ज़ीरो फाइव। तो आपने क्या करना है, इन तीनों का एच सी एफ निकालना होता है, ठीक है। इन नंबर्स को आपस में सब्ट्रैक्ट करके जो वैल्यू आई उसका एच सी एफ निकालो, वो हमारा आंसर आता है। तो इसका एच सी एफ का होता है इन तीनों नंबर्स का, इसका एच सी एफ होता है थर्टी फाइव। आप करके देखना इसका थर्टी फाइव आंसर आएगा। बट हमारा मेथड क्या होगा, जब भी सेम रिमाइंडर आएगा, डिवाइडेड वाला क्वेश्चन होगा, तीनों नंबर्स को आपस में सब्ट्रैक्ट करो और उनका एच सी एफ निकाल दो। देखिए ये एक न्यू टॉपिक है प्रोबेबिलिटी का। तो प्रोबेबिलिटी में क्या होगा कि प्रोबेबिलिटी दो चीज़ों पे डिपेंड होती है, आउट एक तो टोटल नंबर ऑफ जो इवेंट्स होते हैं और जो हमसे पूछे हुए होते हैं, ठीक है। टोटल नंबर ऑफ इवेंट, जैसे एक कॉइन मान लेते हैं, एक कॉइन में क्या चीज़ हो सकती है, या तो हेड आएगा या टेल आएगा। तो हमारे पास टोटल आउटकम्स कितने हुए, दो ही हुए, हेड या टेल, इससे ज़्यादा और कोई प्रोबेबिलिटी नहीं होगी उसकी, इससे ज़्यादा आउटकम्स नहीं होंगे उसके। अब हमारे पास आता है जो क्वेश्चन में गिवन इवेंट्स दिए हों, ठीक है। तो गिवन में कभी कभार क्या बोल देता है कि प्रोबेबिलिटी बताओ कि कितना हेड आए हैं या फिर कितने कितनी बार हेड आएंगे, कितनी बार टेल आएंगे। और प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, जो हमारे गिवन आउटकम्स होते हैं और टोटल, मतलब ये डिवाइडेड बाय ये। और प्रोबेबिलिटी की एक और बात होती है कि प्रोबेबिलिटी ज़ीरो और वन के बीच होती है। ज़ीरो का मतलब कुछ नहीं और वन का मतलब कि मैक्सिमम वही चीज़ आएगी, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे दिया है of getting a head in throw of a coin, जब आप कॉइन फेंकोगे तो आपके पास हेड या टेल आएगा, ठीक है। तो आउटकम कितने हो गए आपके पास टोटल, दो। तो एक हेड आना चाहिए, तो एक हेड आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, सिर्फ एक ही है, है ना। हेड एक बार आ सकता है, या तो हेड आएगा या टेल आएगा। तो हेड कितनी बार आ सकता है, एक बार। तो इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, वन बाय टू, ठीक है। तो या ये जो ऑप्शन थे, तो एक और बात प्रोबेबिलिटी में कभी भी ऑप्शन वो ऐसे नहीं देगा टू थ्री, क्योंकि ये ज़ीरो और वन के बीच ही रहेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, two fair coins are tossed, find the probability of getting two heads. अब देखिए पहले एक कॉइन टॉस कर रहा था, अब दो कॉइन टॉस कर रहे हैं। अब दो कॉइन टॉस किए, क्या आउटकम्स बनेंगे उसके, या तो हेड और हेड आएगा दोनों में, या तो हेड टेल और टेल भी आ सकता है दोनों में, या तो टेल और हेड आएगा या फिर हेड और टेल आएगा। तो देखिए कितने आउटकम्स बने टोटल, चार। अब उसने बोला है ऑफ गेटिंग टू हेड्स, तो इसमें से देखना है कि दो हेड्स कितनी बार आ सकते हैं। यहाँ पे एक है, ये वाला कैंसिल हो गया, यहाँ पे भी एक है, ये कैंसिल हो गया, ये इसमें तो एक भी नहीं, ये भी नहीं, तो कितनी बार आ सकता है, एक बार। तो प्रोबेबिलिटी क्या हुई, वन बाय फोर। जो उसने हमसे इवेंट्स दी पूछे हों वो इवेंट डिवाइडेड बाय टोटल कि मैक्सिमम कितने आ सकते हैं। तो गाइज़ आज के लेक्चर में इतना ही। तो आई होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन थे जो पूछे हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में। तो अगर लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं JKSSB के रिलेटेड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.